अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to another video. तो आज की वीडियो में मैं बात करूंगा कि मैंने अभी अपना theory test क्लियर किया, जो UK driving licence का एक प्रोसीजर होता है। आपको सारा उस हवाले से गाइड करूंगा कि कैसे मैंने टेस्ट क्लियर किया, मैंने कौन सी ऐप यूज़ की है और क्या थोड़े से इसके अंदर टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जो आप अगर यूज़ करो तो आप इजीली ये वाला जो टेस्ट है वो आप क्लियर कर सकते हो। अच्छा, इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जब मुझे provisional licence मिला था। उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि बेसिकली जो UK का driving licence है इसके तीन स्टेप्स होते हैं। सबसे पहले आपने DVLA के लिए अप्लाई करना होता है, जिसको provisional licence कहते हैं। उसके बाद आपने एक theory test होता है, इसको पास करना होता है, और थर्ड नंबर पे आपने अपना प्रैक्टिकल ड्राइविंग टेस्ट देना होता है। अच्छा, जो पहला स्टेप है ना DVLA वाला, उस पर मैंने एक, अ, पूरी वीडियो बनाई है और वीडियो आप जाके देखें, उसकी डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दिया हुआ है जहां से आप वो ऑनलाइन बैठ के अप्लाई कर सकते हैं। अच्छा, वो हर बंदा ही यहाँ पे आके ले सकता है, ठीक है, तो उसके लिए कोई लंबा चौड़ा प्रोसीजर नहीं है। थर्टी फोर पाउंड्स उसकी फ़ीस है। तो मैंने तो बड़ा लेट लिया यहाँ पे आके, मुझे यहाँ पे तकरीबन एक साल होने वाला है, लेकिन आ, मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आते ही ये वाला काम आप कर लेना। आगे मैं चल के इसके फ़ायदे भी बताता हूँ आपको क्या क्या हैं। वो जैसे ही आपका आ जाएगा तो उसके बाद आपने तैयारी करनी होती है theory test की। अच्छा, यहाँ पे डिफरेंट ऐप्स हैं, डिफरेंट लोग उसको यूज़ करते हैं। अब जो ऐप मैंने यूज़ की है स्क्रीन पे वो आ जाएगी, ठीक है। तो मैंने ये वाली ऐप ली थी। तो इसके अलावा DVSA की ऑफिशियल ऐप है। तो भाई वो डिपेंड करता है, जो आपको कोई रिकमेंड करे तो आप वो यूज़ कर लें, ज़रूरी नहीं कि ये ऐप यूज़ करें। ये मैंने यूज़ की तो मैं इसके थ्रू पास हुआ, कैसे पास हुआ मैं आपको सारा बताता हूँ। अच्छा, theory test का ये प्रोसीजर है कि जैसे ही आपका DVLA आ जाएगा, आपने ऑनलाइन, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, वहाँ पे जाना है और वहाँ पे जाके अपनी थ्योरी बुक करानी है। ट्वेंटी थ्री पाउंड्स इसकी फ़ीस है। तो वो टाइम डेट स्लॉट्स आ जाती हैं। इसकी भी स्लॉट्स काफ़ी मुश्किल से मिलती हैं, लेकिन जो आपको सूट करे आप वो स्लॉट जो है ना वो बुक करवा लें। अब मैं आता हूँ जी तैयारी पे। मैंने ये ऐप परचेज़ की, फाइव पाउंड जो है ना वो इसकी फ़ीस है। कुछ ऐप्स फ्री भी होती हैं लेकिन उसके अंदर वो फुल एक्सेस नहीं होती, तो मैं यही कहूँगा कि एक दफ़ा पाँच पाउंड आप लगा लें, आपकी तैयारी अच्छी हो जाती है। अच्छा, जो तरीका मैंने यूज़ किया तैयारी का वो ये था कि भाई सबसे पहले मैंने एक रूल्स जो थे उनको गो थ्रू किया। अगर आप में से पहले कोई गाड़ी चला रहा है मोटरवे पे नॉर्मली सिटी के अंदर, तो उसको तो काफ़ी सारे रूल्स जो है ना वो उसका पता होगा, लेकिन अगर आप यहाँ पे ड्राइव नहीं करते तो मैं यही आपको रिकमेंड करूँगा कि आप एक दफ़ा सारे जो रूल्स हैं उनको अच्छे तरीके से पढ़ लें। उसको पढ़ने के बाद जो है ना वो आप इसकी तैयारी शुरू करें। अच्छा, इसके theory test का ये प्रोसीजर होता है कि इसके दो पार्ट्स होते हैं। एक इसके अंदर होते हैं एम सी क्यूज़ फिफ्टी मार्क्स के और सेकंड इसका पार्ट होता है सेवेंटी फाइव मार्क्स के हैज़र्ड परसेप्शन। वीडियो के क्लिप्स आपके सामने प्ले होंगे, जहाँ पे कोई हैज़र्ड होगा आपने क्लिक करना है, तो जितना एफिशिएंटली आप क्लिक करते हैं उसके फाइव स्लॉट्स बनाए होते हैं, तो फाइव पे अगर आपका क्लिक लगा है तो फाइव मार्क्स मिल जाएंगे, फोर पे लगा तो फोर मिल जाएंगे, थ्री पे लगा तो थ्री, टू, वन, अगर आपने वो पास ही कर दिया तो ज़ीरो हो जाएगा। तो ये इसका प्रोसीजर होता है। अच्छा, एम सी क्यूज़ को पास करने के जो मार्क्स होते हैं वो फोर्टी थ्री होते हैं आउट ऑफ फिफ्टी, और हैज़र्ड परसेप्शन जो वीडियो क्लिप्स होते हैं इसके पासिंग मार्क्स होते हैं forty four out of seventy five. तो आपके भाई ने लिए भाई forty six out of fifty in theory test और सिक्सटी सिक्स जो है ना वो आउट ऑफ सेवेंटी फाइव आए थे मेरे हैज़र्ड परसेप्शन में। अच्छा, अगर आप मेरी तैयारी की बात करें तो मैंने तकरीबन पंद्रह बीस दिन लगाए, वैसे लोग सात आठ दिनों में भी कर लेते हैं, क्योंकि मैं ऐसे ही शिफ्ट में जाता, पढ़ लिया, एम सी क्यूज़ कर लिए। तो जो मेरा पैटर्न था तैयारी का वो यही था, मैंने आपको जिस तरह बताया, पहले आप सारे रूल्स गो थ्रू करो, उनके बाद आप इसके सेवन सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस, आप वो सारे अटैम्प्ट करो, उन सारों को जो है ना वो पूरा अटैम्प्ट करो जो इसके अंदर बने हुए हैं। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट आपने क्या करना है कि आपने ये देखना है कि जो उनमें से इनकरेक्ट क्वेश्चंस थे उनको स्टार लगा दो, ताकि आपको पता चले कि आपकी कौन-कौन सी गलतियाँ हैं। जब एक दफ़ा आप सेवन सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस को गो थ्रू करोगे ना, तो उसके बाद आप इसके मॉक टेस्ट देना शुरू करो। रोज़ के मॉक टेस्ट दो, दो तीन, जितना आपके पास टाइम है। अब उन मॉक टेस्ट में अगर आपके मार्क्स आना शुरू हो जाए फोर्टी सेवन, फोर्टी एट, तो तब आप theory test बुक करा लेना। सेम इसी तरह ही हैज़र्ड परसेप्शन के क्लिप्स हैं, पहले उनकी प्रैक्टिस करो, उसके बाद उनके भी मॉक टेस्ट दो। जितने ज़्यादा मॉक टेस्ट दोगे उतनी अच्छी आपकी तैयारी हो जाएगी, ठीक है ना। तो अच्छा, इसके अंदर मैंने आपको पहले बताया जो सेवन सेवेंटी फाइव क्वेश्चन है ना, अगर आप डेली के हंड्रेड भी करो ना, ईजिली हो जाते हैं। तो आप समझ लें कि आपके सेवन एट डेज़ में वो सेवन सेवेंटी फाइव जो प्रैक्टिस क्वेश्चन हैं वो पूरे हो जाएंगे। उसके बाद आप मॉक टेस्ट देना शुरू करो, उसके बाद आप देखना शुरू करो कि आपके कौन कौन से गलत हुए थे, उनको दोबारा दोबारा करो। जो कोई अगर आपको नहीं समझ आ रही तो गूगल से हेल्प ले लो, बड़ी अच्छी हेल्प मिल जाती है। जिस तरह मुझे कुछ सिग्नल्स की, कुछ चीज़ों की समझ नहीं आ रही थी, मैंने वो गूगल में एक दफ़ा अच्छी तरह तरीके से पढ़ा तो वो मुझे क्लियर हो गए। और इसी तरह ही हैज़र्ड परसेप्शन है, तो उसके बाद आप अल्लाह का नाम लेके भाईजान अपनी जो टेस्ट स्लॉट है वो बुक करवाएं। और मेरा तो पहली अटैम्प्ट में ही हो गया था, लोग यहाँ पे पहली अटैम्प्ट में ही कर लेते हैं, इतना ज़्यादा ये कोई मुश्किल टेस्ट नहीं होता। तो ऐप जो है वो आ जाएगी स्क्रीन पे, मैंने ये यूज़ किया है, लेकिन अगर आपको कोई और बंदा रिकमेंड करता है, अगर आपके ज़हन में कोई और है तो आप वो ले लो। इसकी जो इन ऐप परचेज़ थी वो फाइव पाउंड थी, वो मैंने पे किए। अच्छा यार, अब यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो driving licence के बारे में आपको बताने लगा हूँ कि इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं uk के अंदर। मैंने अपनी पिछली वीडियो में थोड़ा सा जिक्र किया था, मैं आपको दोबारा बता देता हूँ।
कुछ लोग तो भाई इसको यहाँ का मिनी पासपोर्ट ही कहते हैं। उसकी रीज़न पता क्या है? एक तो proof of identity, proof of address आपका ये बन जाता है, और सेकंड भाई इतनी ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए ओपन हो जाती हैं अगर आपके पास uk का driving licence हो तो बहुत ज़्यादा आपके पास चांसेस होते हैं jobs क्रैक करने के। इवन कई स्पॉन्सर्ड jobs के अंदर उनकी रिक्वायरमेंट होती है कि अगर आपके पास uk का driving licence है तो हम आपको जो है ना वो ये जॉब ऑफ़र करते हैं। तो ये इसके काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं और ये इसका एक तरीक़ेकार है। अभी दो स्टेप्स आपके भाई के क्लियर हो चुके हुए हैं। अभी मैं थर्ड स्टेप की तरफ मूव करूँगा, अभी थोड़े से लेसन लूँगा और उसके बाद प्रैक्टिकल ड्राइविंग टेस्ट दूंगा। तो उसके बाद इंशाअल्लाह ताला मेरे पास भी फुल uk driving licence आ जाएगा। अब जब लेसन पे मैं सारा आपको बताऊंगा कि पर आवर मैंने लेसन का कितना पे किया है और प्रैक्टिकल का सारा सीन क्या रहता है, तो फिर उस पर भी एक अलग वीडियो बनाएंगे। तो अभी तक की इतनी थी कि DVLA और थ्योरी दो स्टेप्स कंप्लीट हो चुके हुए हैं, थ्री स्टेप प्रोसेस है, प्रैक्टिकल वाला जो है वो रह गया। तो जिन्होंने अभी बुक नहीं करवाया तो ये ऐप से मैंने तैयारी की है, तरीक़ेकार मैंने आपको अपना बता दिया, बाकी जिस तरह आपको बेहतर लगे आप उस तरह जो है ना वो यूज़ करें और इसको भी फौरी तौर पर जो है ना वो बुक करवा के तो दे दें। तो एक मैं वीडियो बनाऊंगा अभी रिसेंटली, क्योंकि बहुत सारे सब्सक्राइबर्स आ रहे हैं कि uk आके आपने क्या क्या काम कर रहे हैं, और पैकिंग के हवाले से काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही है कि क्या क्या चीज़ें लाएँ, और एयरपोर्ट क्वेश्चंस के हवाले से। अच्छा यार, वैसे वीडियोज़ ये सारी मेरे चैनल पे पड़ी हैं, तो अगर मैं फिर भी जो है ना वो कंसाइसली दोबारा से वीडियोस बना दूंगा ताकि सारी चीज़ें जो है ना वो आपको रिफ़्रेश हो जाए। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और जिन्होंने theory test देना है तो आपके लिए जो है ना वो बेस्ट ऑफ लक, तैयारी करके theory test दें। Thank you very much for watching. अल्लाह हाफिज़।